विश्व में smoking अलग अलग फॉर्म में तंबाकू उत्पाद, दो तिहाई smoking लगभग दस देशों में ही खपत हो जा रही है और उस दो तिहाई का टॉप में है चाइना और सेकंड में India. और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि चाइना और India दो कंट्री को मिला दें तो 40 परसेंट smoking कंजम्पशन इसी दो कंट्री में है। हिंदुस्तान में और क्या है साथ में? Smokeless tobacco smoking से भी ज़्यादा है, जिसमें गुटखा, पान, खैनी और इस तरह के न जाने कितने पदार्थ हैं। तो शायद अगर सही आंकड़ा निकाला जाए तो भारत में तंबाकू का खपत कंजम्पशन कहीं चाइना से भी आगे होगा। एक्चुअल आंकड़ा उपलब्ध नहीं है। World no tobacco day इकतीस मई को इसलिए मनाया जाता है, जब कोई समस्या बहुत गंभीर हो जाए तो उसको एड्रेस करने के लिए एक सांकेतिक दिन तय किया जाता है। लेकिन इसका मतलब नहीं है सिर्फ उसी दिन तंबाकू उत्पाद के खिलाफ कोई बात होनी चाहिए, बातें और भी दिन होनी चाहिए। ई सिगरेट, कई लोगों को ये कहना है कि ई सिगरेट ज़्यादा हार्मफुल है, जो पॉलिटिशियंस हैं उसका वेस्टेड इंटरेस्ट हो सकता है। सिगरेट हार्मफुल है तो अगर ई सिगरेट बैन कर रहे हैं तो सिगरेट भी बैन करें, सारे तंबाकू के उत्पाद बैन करें। हालांकि ई सिगरेट भी डेंजरस है, उसमें भी कई तत्व ऐसे हैं जो कैंसर, हार्ट डिजीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तंबाकू के उत्पाद से शरीर में कई जगह का कैंसर, हार्ट डिजीज, फेफड़े की बीमारी, नपुंसकता, बांझपन, अनेक समस्याएं होती हैं। इसलिए इससे बचना ही बेहतर तरीका है। तीन स्तर पे काम होना है। व्यक्तिगत स्तर पे तंबाकू के किसी भी उत्पाद की शुरुआत न करें। सोसाइटी के स्तर पे तंबाकू के उत्पाद बनाने वाले, कंज्यूम करने वाले, उनको कन्विंस करना है और गवर्नमेंट के स्तर पे पॉलिसी मेकिंग करके तंबाकू को पूरी तरह बंद करना है, क्योंकि तंबाकू के उत्पाद से होने वाले रेवेन्यू से कई गुना ज़्यादा लोगों के होने वाली बीमारी पे खर्च कर दिया जाता है। इसे समझना ज़रूरी होगा।